दाल दलहन की कीमतें और महंगाई नियंत्रित करने के लिए सरकार ने एक और कदम उठाया है। देसी चना से आयात शुल्क हटा दिया गया है। आयात शुल्क में यह छूट 31 अक्टूबर 2024 तक की अवधि के लिए दी गई है। शुक्रवार देर शाम वित्त मंत्रालय की ओर से इस बारे में अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित कर इसे तुरंत प्रभाव से लागू कर दिया गया। पहले उम्मीद की जा रही थी कि सरकार चुनाव के बाद इस संबंध में निर्णय लेगी। हालांकि केंद्र ने बिना देर किए तुरंत में ही निर्णय लेते हुए इसे लागू भी कर दिया। उल्लेखनीय है कि बीते समय से चने के दामों में लगातार तेजी देखी जा रही थी। देसी चना 6300 रुपये क्विंटल के पार बिक रहा था। सरकार दालों की महंगाई नियंत्रित करने के लिए खासी मशक्कत कर रही है। इससे पहले स्टॉक लिमिट लगाने से लेकर भारत ब्रांड से सस्ती दाल बाजार में उतारने तक का निर्णय ले चुकी है। अब आयात शुल्क हटाने से देसी चना के साथ काबुली पर भी असर पड़ेगा। आने वाले दिनों में चना और बेसन के दाम नीचे आ सकते हैं। बीते दिनों में वैवाहिक मुहूर्त और अन्य आयोजनों के कारण चना दाल व बेसन की मांग काफी बढ़ी थी। इससे दाम भी उछल गए थे। आगे चने के दामों में फिर से मंदी देखी जा रही है। अब तक चना के आयात पर करीब छियासठ प्रतिशत तक आयात शुल्क लागू था। इससे पहले सरकार पीले मटर का आयात भी खोल चुकी है। यानी स्पष्ट है कि सरकार किसी भी स्थिति में दाल व बेसन महंगा नहीं होने देना चाहती। कारोबारी उम्मीद कर रहे हैं कि चने में फिर से गिरावट का दौर आएगा और चने के दाम फिर से 5,500 के स्तर तक आ सकते हैं। Bureau report, market times TV.